Good morning dear students. आज हम science में चैप्टर टेन स्टार्ट करने जा रहे हैं और इसमें हम लोग पढ़ेंगे light, sound एंड फोर्स के बारे में। light light होता है प्रकाश, जिससे कि हम लोग किसी भी सामान को इसकी मदद से देख सकते हैं। आप लोग सोचिए, अगर रात है और बिना light के हम लोग क्या किसी भी चीज़ को देख सकते हैं? नहीं देख सकते हैं, क्योंकि light जो है किसी भी सामान को देखने का एक माध्यम होता है। light की मदद से हम लोग किसी भी सामान को देख सकते हैं। फिर है sound. sound जो है, जैसे अभी आप लोग मोबाइल में सुन रहे हैं मेरी आवाज़ को और देख रहे हैं कि इसमें पिक्चर दिया हुआ है, टॉर्च है और ट्री है, सन है, आ, लेकिन मेरी आवाज़ को आप सुन रहे हैं तो ये क्या है? sound है। एंड फोर्स, फोर्स वो चीज़ है जब हम लोग कोई भी सामान को, जैसे पेन, आप लोग पेंसिल को उठाते हैं लिखने के लिए तो कहीं ना कहीं फोर्स लगाते हैं। हम लोग कॉपी में लिखते हैं तो फोर्स लगा के, जो जितना फोर्स लगाता है वो उसका राइटिंग, जैसे अगर हम सही सही तरीके से लिखते हैं तो राइटिंग अच्छा होता है, सही फोर्स लगाते हैं सही डायरेक्शन में। या हम लोग किसी भी सामान को एक जगह से दूसरे जगह करते हैं तो उसमें हम लोग फोर्स अप्लाई करते हैं। तो आइए हम लोग देखते हैं इस चैप्टर में। We can see things clearly during the day in sunlight. हम लोग दिन के समय में सनलाइट जब होता है तो हम किसी भी सामान को साफ-साफ देख सकते हैं। जैसे कि आप लोग छत पे जाइए या घर में ही, रूम में ही दिन के समय हम लोग किसी भी सामान को देख सकते हैं। या छत पे, जैसे छत की बात की तो दूर दूर हम लोगों को बिल्डिंग दिख जाती है, या कहाँ पे प्लान है, कहाँ पे घर है, ये सब दिख जाता है। However, we can not see things clearly in a dark room. हालांकि जब हम एक अंधेरे कमरे में जाते हैं, जब रूम के light, रूम के light को आप ऑफ कर दीजिए तो क्या हम लोगों को सामान जो है साफ-साफ दिखेगा? Can you tell why? ऐसा क्यों होता है, आप लोग बता सकते हैं? This is because we need light to see things. ऐसा इसलिए क्योंकि हम लोगों को किसी भी सामान को देखने के लिए light की ज़रूरत होती है, जैसा कि हम आपको पहले भी बता चुके हैं। या रात के समय आप छत पर जाइए तो आपको, जैसे दिन के समय में आपको कई सारे बिल्डिंग्स दिखेंगे पूरा क्लियरली, रात में आपको नहीं दिखेंगे, आपको वही बिल्डिंग दिखेंगे जिस बिल्डिंग में लाइट्स ऑन होगा।
अब आगे बढ़ते हैं लाइट की तरफ। Anything that gives out light and help us to see is called source of light. Anything, कोई भी चीज़ जिससे कि हम लोगों को लाइट मिलता है और जिसकी मदद से हम लोग देख पाते हैं, वो सोर्स ऑफ लाइट कहलाता है। The sun is the natural source of light on the earth. Sun जो है ये क्या है? नेचुरल सोर्स है लाइट का पृथ्वी पर। We can see that there are two kinds of object. हम लोग देख सकते हैं कि दो प्रकार के ऑब्जेक्ट होते हैं, जिसमें फर्स्ट है आपका ल्यूमिनस और सेकंड है आपका Non-luminous object. तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट के बारे में। Objects that give out light are called luminous object. वैसा ऑब्जेक्ट जो लाइट देता है वो ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट कहलाता है। They emit their own light like the sun, the star, torch, candle, bulbs, etc are human made luminous object that help us to see in dark. Uh, they emit their own light मतलब वो चीज़ जो जिसमें खुद का प्रकाश हो, जैसे कि सन को देख लीजिए, स्टार को देख लीजिए, ये क्या, ये सब ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट हैं। एंड टॉर्च, कैंडल, बल्ब्स, इन सब की मदद से हम लोग क्या करते हैं, देखते हैं, टॉर्च जला के देखते हैं, या कभी लाइट चली जाती है तो हम लोग क्या करते हैं, कैंडल का यूज करते हैं, या जिसके यहाँ इन्वर्टर है वो बल्ब्स ऑन करते हैं। ये सब जो है क्या है आपका ह्यूमन मेड ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट है, मतलब मानव के द्वारा बनाया गया ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट जिसकी मदद से हम लोग अंधेरे में भी देख सकते हैं। नेक्स्ट है आपका non luminous object. Object that do not give out light are called non luminous object. वैसा ऑब्जेक्ट, वैसा वस्तु जो लाइट नहीं देता है, जिसको खुद का लाइट नहीं होता है, वो Non-luminous object कहलाता है। They do not emit their own light, ये जो है खुद का प्रकाश इसको नहीं होता है। We can see those object when light fall on them. ये ऑब्जेक्ट तभी दिखते हैं जब इस पर क्या होता है, लाइट पड़ता है, प्रकाश जब इस पर डालते हैं तब ये हमको दिखता है। जैसे कि एक डार्क रूम में अगर कोई भी सामान ढूंढना हो तो उसके लिए हम लोग को बल्ब लाइट ऑन करना पड़ता है, चाहे वो हम कैंडल जला के सामान को ढूंढें, या कभी-कभी ऐसा होता है कि लाइट बिल्कुल चली जाती है, इन्वर्टर भी काम नहीं करता है, तो हम लोग क्या करते हैं, मोबाइल का टॉर्च जलाते हैं या माचिस जला के हम लोग यूज़ करते हैं, मतलब लाइट के लिए जैसे कैंडल है, टॉर्च है, इन सब चीज़ों का यूज हम करते हैं। और इन सब चीज़ों का यूज हम Non-luminous object को ही ढूँढने में करते हैं, खोजने में।
फिर इसमें फर्स्ट पॉइंट है आपका स्टार जो है बना हुआ नीचे, light travels in straight line called rays. Light जो है वो हमेशा स्ट्रेट लाइन में ही ट्रेवल करती है, जिसको रे बोलते हैं। When this light ray hit anything they reflect back the light. जब ये रे जो है, ये लाइट रे है, किसी भी चीज़ में टकराती है तो वो क्या होती है, रिफ्लेक्ट होती है। जैसे कि आप लोग घर में कर सकते हैं यूज, कोई भी लाइट जलाइए, मोबाइल लाइट जलाइए और शीशा पे मारिए तो शीशे का लाइट क्या होगा, वो रिफ्लेक्ट करेगा, reflection. This is called reflection of light. और लाइट जो है इसी को रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट कहते हैं। कभी-कभी हम लोग सनलाइट में, मतलब धूप जो आती है उससे हम लोग शीशे से क्या करते हैं, सनलाइट को इधर-उधर रिफ्लेक्ट करते हैं और लोगों को परेशान भी करते हैं ऐसे। It is due to the reflection of light that we are able to see the things around us. ये जो रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट होता है और वो रिफ्लेक्ट होकर जो हमारी आँखों तक आता है, तभी हम लोगों को वो सामान दिखता है। Depending on the amount of light that pass through on object, they are divided into three type. अब यहाँ पे है कि लाइट, अमाउंट ऑफ लाइट कितना पास होता है कौन से ऑब्जेक्ट में, ऐसे में इसको तीन भागों में बांटा गया है और इसके बारे में हम लोग अब अगले वीडियो में बात करेंगे। आप लोगों को लाइट, ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट और Non-luminous object के बारे में जानकारी प्राप्त कीजिए कि ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट क्या होता है। आप लोग घर में एग्जाम्पल देख सकते हैं। अगर आप लोगों को कुछ बातें समझ में ना आए तो फिर से हमसे पूछ सकते हैं। Okay, thank you.